या क्या Time Travel हो सकता है ? दोस्तो आज जो पात हम आपको बताने वाले हैं उसे सुन कर आप यकीन करेंगे की Time Traveling हो सकती है ऊचली दोस्तो शुरू करते हैं Time Traveling Train दोस्तो ये ट्रेन घोस ट्रेन टाइम ट्रेवल जैसे कई नामों से जानी जाती है पर इस ट्रेन का असली नाम है जेनेटी इस ट्रेन को पहली बार 14 जून 1911 में चलाया गया और वो इसका पहला और आखरी सफर था इस पहले सफर में 106 लोगों को साइड सीन के लिए बिठाया गया और इस ट्रेन में 3 कमपार्टमेंट थे जो की लोहे की रॉड से जुड़े हुए थे साइड सीन के लिए इसका सफर छोटा था पर वो इतना घहरा हो जाएगा इसका अंदाजा किसी को नहीं था अपनी डेस्टिनेशन को कम्प्लीट करने के लिए इस ट्रेन को एक टरनल से गुजरना था और वो टरनल एक किलोमेटर का था मिस्चिरियस या अनसॉल्ड बाते यहां से शुरू हुई जब ये ट्रेन को एक टरनल से जाते हुए तो देखा पर उसी टरनल से बाहर निकलते हुए इस ट्रेन को किसी नहीं देखा पासी टरनल के दोनों और ट्रेन चेकर्स ने ये चीज़ नोटिस की और एक दूसरे को कॉन्टेक्ट किया उन चेकर्स को ये लगा कि शायद ये ट्रेन खराब होने की वैसे अंदर ही फस गई होगी तो दोनों अपनी सैट से चले और टरनल में दोनों मिले पर उन्हें ट्रेन नहीं मिली दोनों चेकर्स काफी डर गए और पुलिस और रेल डिपार्टमेंट को ये बात बताई पुलिस को लगा कि शायद दोनों चेकर्स से कोई गलती हुई है इसलिए वो लोग टेकनिकल टीम्स के साथ टरनल गए जैसे जैसे अंदर जा रहे थे तो उनकी क्रियोसिटी बढ़ रही थी क्योंकि ट्रेन उन्हें नहीं मिली और साथी साथ उनका डर भी कि आखिर अगर वो ट्रेन नहीं मिली तो फिर वो प्रेसेंजर्स और ट्रेन गई का पर जो जेकर्स के साथ हुआ वो पुलिस और टीम्स के साथ भी हुआ टनल दोनों और से खाली थी ये काफी मिस्टीरियस बात थी कि आखिर वो ट्रेन कहां गई और साथी साथ 106 परसेंजर्स कहां गए रोमन रेलवे कोई भी कदम उठाती उससे पहले ही दो लोग रोमन रेलवे के पास आए और उन्होंने कुछ ऐसा बताया जिसको सुनकर आपके भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे उन्होंने अपने बयान में बताया कि वो दो लोग 106 लोगों में से थे और उन्होंने पहले ही अबास हो गया था कि कुछ गड़बर होने वाली है इसलिए उन्होंने चलती ट्रेन में से चलान लगा दी थी और उन्होंने चलान टर्नल में ट्रेन खुसने से पहले ही लगा दी थी और इन्हों ने देखा कि वो ट्रेन टरेनल से पहले किसी दर्वाजे में प्रवेश कर रही है और उस दर्वाजे के आस पास बहुत दुआ है इन सब में ही एक बात और सामने आई कि अगर इन दोनों लोगों ने ट्रैक के पास ही चलांग लगाई थी तो पुलिस या फिर ट्रेन चेकर ने इन दोनों लोगों को क्यों नहीं देखा इस बयान के बाद रोमन रेलवे ने इस टरनल को दोनों साइट से बंद कर दिया जैसे जैसे साल आगे बढ़ रहा था वैसे जैसे स्ट्रेन से जुड़ी और भी मिश्ट्रीज सामने आ रही थी 104 लोगों में से एक विक्ति के परिवार ने 1926 में आर्ची रिपोर्ट पड़ी जिसमें 1845 मेक्सिको के पाल खाने में 104 लोग भरती हुए और कॉमन बात थी कि उनका कहना था कि वो रोम से आये है सबके सब इटैलियन थे और साथी साथ सबका कहना था कि वो ट्रेन से आये है लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है क्योंकि रोम मेक्सिको के बीच में 10,234 किलोमेटर का फासला है और इस रास्ते के बीच में कोई भी डायट कनेक्टिविटी नहीं है अगर कनेक्टिविटी हो सकती है तो वो है सिर्फ शिप्स के थूँ अब इन लोगों की बातों को नज़र अंदास किया गया और मेक्सिको ने इन लोगों के रिकॉर्ड चेक करने शुरू किये बट इनका कोई रिकॉर्ड नहीं मिला अगर ये लोग सच में रोम से आये थे तो ज़रूर इनका शिप में कोई रिकॉर्ड होगा बट इनका कोई भी रिकॉर्ड शिप से भी नहीं मिला क्या ये सब सच बोल रहे थे शायद ये सच बोल रहे थे तो ये कैसे हो सकता है कि किसी के पास 1845 में 1907 का बॉक्स हो जिस पर प्रिंट डेट फ्यूचर की डली हो इन 104 लोगों की और उस ट्रेन की आज भी बातों को मिस्चीरियस माना जाता है इस ट्रेन को कई बार बहुत जगा देखा गया जैसे रशिया जर्मनी इटैली इंडिया रुमानिया और जब लोगों से पूछा गया तो सबने बताया कि अचानक से ये ट्रेन प्रकट हुई जिसमें तीन कमपार्टमेंट थे बट फिर वो कहीं गायब हो गई उसी तरह 1951 में पॉलिटीविया में इस ट्रेन को एक इंवस्टीकेटर ने देखा और वो उस ट्रेन में चड़ गया अब तक उसका भी कुछ पता नहीं ऐसी बहुत सारी घटनाएं हैं जिस पर विश्वास करना या किसी निश्कर्स पर आना थोड़ा मुश्किल है क्योंक के लिए एक सवाल अगर आप लोग को इस ट्रेन में सफर करने का मौका मिले तो आप कहां और कौन से एयर में जाना पसंद करोगे हमें कमेट में जरूर बताएं और भी मिस्टीरियस वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बैल आइकन क्लिक करें ताकि हमारे वीड